Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. तो आज के वीडियो का हम लोग का टॉपिक है short note on D H Lawrence, मतलब डी एच लॉरेंस के बारे में पढ़ेंगे। इस पर इसमें मेनली डी एच लॉरेंस की बायोग्राफी को पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जो है अगर आप लोग के सिलेबस का है, वीडियो आप लोग को समझ में आ जाता है ना, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। So far as D H Lawrence is concerned, मतलब जहां तक डी एच लॉरेंस का संबंध है, he was a twentieth century English poet. वो ट्वेंटिथ सेंचुरी के, बीसवीं शताब्दी के इंग्लिश पोएट थे, क्रिटिक थे and author of the short stories, और शॉर्ट स्टोरीज के ऑथर थे। प्लेज और प्लेज नाटक भी लिखते थे, ट्रैवल बुक लिखते थे and letters, letters it means बहुत सारे लेटर्स को इंक्लूड करके वर्क पब्लिश करना, तो वो भी लिखते थे। Lawrence gained immense attention, Lawrence को इमिनेंस यानी बहुत ज्यादा अटेंशन मिला, लोगों लोगों का ध्यान अपनी तरफ ये आकर्षित किए। कैसे? फॉर his novel, अपने नॉवेल लेडी चैटरले लवर के लिए, ठीक है, लेडी चैटरले लवर है इनके, इसके लिए बहुत ज्यादा अटेंशन मिला डी एच लॉरेंस को। Which was banned in 1959, जिसको कि बैन कर दिया गया था, इस नॉवेल पे रोक लग गई थी 1959 एंड 1960 में in the US and England, US और इंग्लैंड में। He is one of the most notable twentieth century writer, twentieth century के वन ऑफ द प्रमुख राइटर के रूप में, लेखक के रूप में जाने जाते हैं। His full name is, और उनका पूरा नाम है डेविड हर्बर्ट लॉरेंस। अब आगे है being a modernist writer, modernist यानी आधुनिक राइटर, लेखक होने के नाते क्या Lawrence portrays the destructive effect of industrialisation and modernism. तो वो क्या पोर्ट्रे, पोर्ट्रे यानी चित्रित करते हैं, डिस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव यानी विनाशकारी इफेक्ट, प्रभाव को दिखाते हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन it means जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्री आई, मतलब इंडस्ट्री में से रिलेटेड काम होने लगा, और मॉडर्निज्म आधुनिकता आई, तो उस चीज के बुरे प्रभाव को दिखाते हैं। Lawrence also present certain other issues, और भी ढेर सारे अलग अलग मुद्दे जो हैं, लाइक वाइटलिटी दिखाते हैं, it means जीवन शक्ति दिखाते हैं, सेक्सुअल इश्यूज पे बात करते हैं, and psychological health, psychological health यानी मनोवैज्ञानिक स्वास्थ्य, यानी मानसिक रूप से इंसान का स्वस्थ होना जरूरी है, इन सब मुद्दों पे भी बात करते हैं, इंसान के मानसिक स्वास्थ्य के बारे में बात करते हैं। हाउएवर, हालांकि he has considered as the greatest imaginative of our generation by E M Forster. तो बाय ई एम फोस्टर यानी एडवर्ड मॉर्गन, जो एडवर्ड मॉर्गन फोस्टर जो हैं, उनके द्वारा डी एच लॉरेंस को ग्रेटेस्ट इमेजिनेटिव पोएट माना जाता है। The novels women in love, उनका जो नॉवेल है women in love and sons and lovers are the most notable work of Lawrence. ये काफी फेमस वर्क, प्रमुख वर्क माना जाता है लॉरेंस का। That give an account of his writing style, तो जो कि उनके मतलब स्टाइल को, उनके लिखने के स्टाइल को एक अकाउंट यानी एक बहुत ज्यादा महत्व दिलाता है, एक अलग पहचान दिलाता है। मोस्ट ऑफ his works, उनका जो ज्यादातर वर्क होता है, have A stark concept, उसका एक स्टार्क, एक ड्रिग्ड कॉन्सेप्ट होता है of sexuality and openness. Sexuality के बाद बारे में बात करते हैं और काफी ओपन तरीके से बात करते हैं to the restricted discussion of the time, जो कि उस टाइम रेस्ट्रिक्टेड था, प्रतिबंधित था, मतलब सेक्सुअलिटी के बारे में बात करना खुले रूप से प्रतिबंधित था उस टाइम, बट फिर भी ये बात करते थे। इस वजह से मोस्टली क्या होता था ना, इनके वर्क को बैन कर दिया जाता था, रोक लगा दिया जाता था इनके वर्क पे। अब आगे है biography of D H Lawrence. D H Lawrence की बायोग्राफी को देखते हैं। D H Lawrence was born as the fourth child of the Lawrence family. D H Lawrence का जो जन्म हुआ अपने फैमिली के चौथे बच्चे के रूप में हुआ, अपने फैमिली के फोर्थ चाइल्ड थे। ऑन 11 सितंबर 1885 में हुआ, in town of Eastwood, Eastwood नाम के टाउन में, ठीक है। हम जगह का भी नाम लिख रखे थे लेकिन जगह का नाम थोड़ा अजीब था, इस वजह से इसको कट कर दिया। तो ईस्टवुड के टाउन, टाउन में इनका जन्म हुआ, नॉर्मली आप लिख सकते हो। His father Arthur John Lawrence, उनके जो पिता है Arthur John Lawrence was a coal miner, एक कोयले की खदान में काम करते थे, वहां माइनिंग का काम करते थे। And his mother Lydia Lawrence was a teacher, और उनकी माँ जो लाइडिया लॉरेंस थी वो एक टीचर थी। She was the motivation for Lawrence love for literature, और लॉरेंस का जो मतलब लिटरेचर के लिए हम लोग को प्यार देखने को मिलता है, साहित्य के लिए, उसका मोटिवेशन का कारण कौन थी? उनकी माँ ही थी। Because क्योंकि she was herself a lover of literary education, क्योंकि वह खुद लॉरेंस की माँ जो है लाइडिया लॉरेंस, वो खुद लिटरेचर की बहुत ज़्यादा लवर थी, बहुत ज़्यादा पसंद था उनको लिटरेचर, इस वजह से लॉरेंस को भी लिटरेचर में काफ़ी इंटरेस्ट था। अब आगे फ्रॉम 1891 टू 1898, 1891 से 1898 तक Lawrence attended Buewell board school, Buewell board school में वो स्टडी किए। थ्री इयर्स लेटर, तीन साल बाद, लेटर इन 1901, 1901 में ही क्विटेड द स्कूल, वो स्कूल मतलब क्विट किए, छोड़ दिए, and began working as a clerk, और एक एज ए क्लर्क के रूप में काम करना शुरू कर दिए। अब आगे है लेटर, बाद में ही join the British school in Eastwood, Eastwood के ब्रिटिश स्कूल को ज्वाइन किए एज ए टीचर, एक टीचर के रूप में। देयर ही मेट, वहां पे वो मिले किससे? जेसी चैम्बर्स से मिले, ए यंग लेडी, जो कि एक यंग लेडी थी। इन हर कंपेनियनशिप, और उन्हीं के साथ रहते हुए Lawrence developed the love of writing. तो लॉरेंस मतलब लॉरेंस के अंदर क्या आया? लिखने को लेके प्यार आया, ठीक है, उनका इंटरेस्ट जागा लिखने में, राइटिंग में। And began to write his first novel at that time, और अपना पहला नॉवेल उसी टाइम वो लिखना स्टार्ट किए। कब? विच वॉज पब्लिश्ड है, जिसको कि पब्लिश किया गया द वाइट पीकॉक के नाम से, ठीक है। अब आगे हैं अर्ली राइटिंग करियर, शुरुआती इनका राइटिंग करियर कैसा रहा उसके बारे में पढ़ते हैं। इन 1908, 1908।
1908 में after completing his teacher's degree, अपने टीचर्स डिग्री को कंप्लीट करने के बाद ही लेफ्ट फॉर लंदन। वो वो कहाँ चले गए? लंदन चले गए, ठीक है। देन विलियम, उसके बाद जो है William Heinemann published his works, उनके वर्क्स को विलियम हाइनमन पब्लिश्ड किए द वाइट पीकॉक को इन 1911 में। The novel was based on mismatched marriage, और ये जो उनकी पहली नॉवेल थी द वाइट पीकॉक, वो किस पे बेस्ड थी? मिसमैच्ड मैरिज पे, ठीक है। ऐसा मैरिज जिसमें कोई भी मैच ना दिखाया जाए, एंड क्लास कन्फ्लिक्ट, और क्लास कन्फ्लिक्ट यानी क्लास के संघर्ष को, ऊंचा नीचा, अमीर गरीब, गोरा काला, इस तरीके के संघर्ष पे बेस्ड थी। इन दिस वे, इस तरीके से हिज राइटिंग करियर बिगन, और इसी तरीके से उनके राइटिंग करियर की शुरुआत हुई इस नॉवेल से। किस नॉवेल से? द वाइट पीकॉक से। अब आगे है इन 1913, 1913 में with the help of Edward Garnett, Edward Garnett के मदद से एन इन्फ्लुएंशियल एडिटर, जो कि एक प्रभावकारी काफी प्रमुख एडिटर थी, Lawrence published Sons and Lover. Lawrence क्या पब्लिश करते हैं? सन्स एंड लवर्स पब्लिश करते हैं। It is one of the remarkable novel of twentieth century, जो कि ट्वेंटिथ सेंचुरी का काफी प्रमुख नॉवेल माना जाता है। Due to his close relationship with his mother, अपनी माँ के साथ बहुत ज्यादा क्लोज रिलेशनशिप होने की वजह से Lawrence suffered great stress, Lawrence को बहुत ज्यादा स्ट्रेस से गुजरना पड़ा एंड सिकनेस, और बीमारी से भी गुजरना पड़ा। After her death, her death it means उनकी माँ की मृत्यु के बाद ये बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे, स्ट्रेस में हो गए, रहने लगे थे और बीमार भी पड़ गए थे क्योंकि अपनी माँ के बहुत ज्यादा क्लोज थे। अब आगे है दिस डिपिक्शन, और यही व्याख्या जो है of mother son attachment, mother son के अटैचमेंट की, मदर सन के जुड़ाव की, मदर सन के प्यार की, can be seen in his novel Sons and Lovers, और यही अटैचमेंट हम लोग को उनके नॉवेल सन्स एंड लवर्स में देखने को मिलता है। इन विच, जिसमें कि ए सन फील्स डिवास्टेड, एक सन जो है डिवास्टेड फील करता है, बहुत निराश हो जाता है, बहुत उदास हो जाता है, पूरा मतलब बिखरा बिखरा सा फील करता है। At the death of his beloved mother, अपनी बिलव्ड मदर मतलब माँ की डेथ के बाद, अपनी माँ की मृत्यु के बाद। अब आगे है high time of writing, writing का अब इनका हाई टाइम, जिस टाइम वो बहुत ज्यादा वर्क लिखे। ही लेफ्ट हिज टीचिंग, उसके बाद ये क्या करते हैं, अपनी टीचिंग छोड़ देते हैं, करियर, अपने टीचिंग करियर को छोड़ते हैं, and adopted the profession of a writer, और एक राइटर का प्रोफेशन एडप्ट कर लेते हैं, मतलब एक एज ए राइटर अपना प्रोफेशन शुरू कर देते हैं। Lawrence wrote the first edition of poetry, poetry भी मतलब नॉवेल्स तो लिखे ही, एज ए नॉवलिस्ट काफी फेमस थे और पोएट्री भी लिखे, तो पहला एडिशन जो है love poems and others publish करवाएं। पहला इनका पोएम जो था वो लव पोएम्स एंड अदर्स के नाम से पब्लिश हुआ। एंड द प्ले, और उनका जो प्ले है डॉटर इन लॉ पब्लिश करवाया गया, ठीक है। He also published a notable collection of short stories, short stories का कलेक्शन यानी संग्रह जिसमें ढेर सारा शॉर्ट स्टोरी शामिल हो, वो भी पब्लिश किए। कौन था वो? द प्रशियन ऑफिसर नाम का एक शॉर्ट स्टोरी का कलेक्शन भी वो पब्लिश किया हुआ है। इन 1915, 1950 में ही printed the rainbow, the rainbow print किए।
A novel that was sexually too vulgar, जो कि सेक्सुअली टू वल्गर, बहुत ज़्यादा अश्लील नॉवेल था, फॉर द सोसाइटी, सोसाइटी के लिए, ऑफ his time, उनके टाइम की सोसाइटी के लिए जो एक नॉवेल था, कौन, द रेनबो नाम का, जो कि काफ़ी वल्गर था। It was banned for its sexually, sexually explicit nature in that era. तो उस टाइम के है ना, फिर इसको एक सेक्सुअली मतलब बहुत ज़्यादा वल्गर होने की वजह से इसको क्या कर दिया गया था, बैन कर दिया गया था उस टाइम के पीरियड में, उस टाइम बैन कर दिया गया था। During the world war one, अब वर्ल्ड वॉर वन के टाइम, ठीक है, इससे पहले यहाँ पे हम मेंशन करते हैं कि वो मतलब शादी भी किए थे, तो उनको अपने किसी प्रोफेसर की वाइफ के साथ प्यार हो गया था और उसी प्रोफेसर की वाइफ के साथ वो भाग के ऐसे शादी भी कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का उनका कुछ मतलब शादी वाला लाइफ था, तो उस, इसमें हम मेंशन नहीं किए हुए। अब आगे है during the world war one, अब वर्ल्ड वॉर वन के दौरान ही publish some edition of poetry, कुछ पोएट्री भी पब्लिश करवाए किए वो, जैसे कि न्यू पोएम्स नाम से, look we have come through, ये पोएम का उनका पब्लिश करवाया गया, and Bay a book of poem, ये भी पब्लिश करवाया गया। When Lawrence was diagnosed with tuberculosis, मतलब जब लॉरेंस को डायग्नोस यानी पता चला कि उनको ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी नाम की बीमारी हो गई है, he moved back to Italy in 1927, वो 1927 में फिर से इटली चले गए। There he wrote and published his most infamous novel, और वहीं पे जाके वो अपना बहुत ज्यादा फेमस नॉवेल लिखे, कौन, लेडी चैटरलीज लवर, इन 1928, 1928 में। अब आगे इट एक्सप्लेन्स या एक्सप्लेन करता है, मतलब व्याख्या करता है, with a graphic representation. Graphic representation एकदम मतलब एकदम पिक्चर के रूप में प्रेजेंट करता है, एकदम मतलब चित्र के रूप में प्रेजेंट करता है। The love affairs, love affairs को मतलब अफेयर को दिखाता है, जो हो जाता है नॉर्मली लव अफेयर को दिखाता है। एंड सेक्सुअल इंटीमेसी, और सेक्सुअल इंटीमेसी इट मीन्स अवैध संबंध को दिखाता है। ऑफ एन एरिस्टोक्रेटिक लेडी, एक एरिस्टोक्रेटिक यानी एक पैसे वाली लेडी का, and her working class lover, और उसका वर्किंग क्लास का लवर मतलब कोई लोअर क्लास के लवर से एक लव अफेयर को दिखाता है। द नॉवेल वॉज बैंड, ये नॉवेल को भी बैन कर दिया गया in the in US and England, US England में, एंड इन 1959 एंड 1960, इसके बारे में बताए थे, लेडी, लेडी चैटरली नाम का लिखे, जिसको कि बैन कर दिया गया, तो काफी फेमस नॉवेल था इनका, ठीक है। अब हम यहाँ पे मेंशन किए हैं राइट थीम हेयर, यहाँ पे हम लोग को थीम लिखना है जो कि हम एंड में मेंशन किए हुए हैं, ठीक है। पहले हम लोग थीम ही पढ़ लेते हैं क्योंकि इस वाले सेक्शन के बाद आपको पहले थीम लिखना है। Theme of Lawrence work, Lawrence के वर्क्स का थीम क्या होता था, विषय क्या होता था। फॉल ऑफ वेस्टर्न सिविलाइजेशन, पश्चिमी सभ्यता का पतन दिखाते थे। Contempt for financial gains, financial gains मतलब पैसे की, पैसे को लेके मतलब प्रॉब्लम्स या फिर पैसे को, पैसे के लिए जो संघर्ष करना पड़ता था वो सब दिखाते थे। ऑटोबायोग्राफिकल इन्फ्लुएंस मतलब ऑटोबायोग्राफिकल प्रभाव भी देखने को मिलता है इनके वर्क में, मतलब अपनी लाइफ के बारे में लिखते थे, अपनी लाइफ से रिलेटेड वर्क लिखते थे। जैसे कि हम बताएं सन्स एंड लवर में ये अपनी माँ का माँ के प्रति प्रेम को व्यक्त किए हुए हैं, तो उसी तरीके के वर्क को ऑटोग्राफिकल वर्क कहा जाता है। अब है comparison of animals to human thinking, comparison भी करते थे अपने वर्क्स के थ्रू ह्यूमंस के थिंकिंग का और एनिमल्स के थिंकिंग का। द आइडिया ऑफ डेथ, इसके बाद विषय, ये भी विषय होता था उनके नॉवेल्स का। रिलीजियस कॉन्सेप्ट, कुछ धार्मिक कॉन्सेप्ट पे भी लिखते थे, और डिस्कशन ऑफ सेक्सुअलिटी, जिसकी वजह से इनका नॉवेल मोस्टली बैन होता था, रोक लगाया जाता था नॉवेल पे, तो इसके लिए ये सब जो है इनका काफी फेमस थीम था, विषय था इनके नॉवेल का। अब आगे है इन हिज लास्ट टाइम्स, अपने लास्ट टाइम में लॉरेंस रोट लिटिल, मतलब अब उनको ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी की बीमारी हो गई थी, तो अब लास्ट टाइम में वो थोड़ा लिखे due to deteriorating physical strength, मतलब उनकी फिजिकल स्ट्रेंथ, शारीरिक शक्ति जो है क्षय होते जा रही थी, कम होते जा रही थी बीमार होने की वजह से, तो वो बहुत कम लिखे। At the end he wrote, अंत में वो लिखे अपोक्लिप्स, अपोक्लिप्स नाम का वर्क लिखे, जिसका क्या अर्थ होता है आकाशवाणी, एक critical intersection of a western religion, जिसमें कि वो वेस्टर्न रिलीजन के बारे में डिस्कस किए, जो कि हम बताएं थे रिलीजन भी मेनली उनके विषय वर्क का थीम होता था, विषय होता था। He also compose the poem collection, और एंड में वो एक पोएम कलेक्शन भी, कविता का संग्रह भी पब्लिश करवाएं, जिनका कि नाम है last poems in his last day of illness, अपने बीमारी के अंतिम दिनों में बिल्कुल लिखे हैं ये वर्क। अब है लॉरेंस डाइड इन 1930, 1930 में लॉरेंस की मृत्यु हो जाती है at the age of 44, 44 के एज में, बिकॉज ऑफ टीबी, वही टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस की वजह से। He became one of the greatest modernist writer of the twenty century, और ये ट्वेंटी सेंचुरी के वन ऑफ द ग्रेटेस्ट महान राइटर मन जानते हैं, famous writer. Lawrence former controversial writing, और लॉरेंस की जो भूतपूर्व पहले की कंट्रोवर्शियल राइटिंग थी, विवादित राइटिंग, मतलब जिसको जिसको बैन कर दिया जाता था, पब्लिश नहीं होने दिया जाता था, मतलब मेनली सेक्सुअलिटी के बारे में डिस्कस करने की वजह से, became revolutionary and comprehensive in modern world, वो मॉडर्न वर्ल्ड में बिल्कुल क्रांतिकारी बन जाती है और कम्प्रीहेंसिव यानी बड़ी व्यापक बन जाती है, बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि मिलती है। जिस नॉवेल को पहले बैन किया गया उस नॉवेल को आज के डेट में बहुत ज़्यादा वो क्रांतिकारी का काम करती है, रिवॉल्यूशनल रिवॉल्यूशन लाने का काम करती है और कम्प्रीहेंसिव बन जाती है। He wrote about a wide range of topics, ढेर सारे टॉपिक्स पे, ढेर सारे विषय पे लिखते थे, including a detailed account of women sexuality, women sexuality के बारे में, लव लव के बारे में, वॉर के बारे में, युद्ध के बारे में, साइकोलॉजिकल वर्ल्ड मतलब मनोवैज्ञानिक वर्ल्ड यानी मानसिकता के बारे में लिखते थे, मानसिक स्थिति के बारे में, and different genres, different genres यानी और अलग अलग शैली में लिखते थे। तो यहाँ पे हो गया उनका वर्क। अब सबसे आखिरी वाला स्टांजा मेंशन किए हुए हैं, दिस फीचर्स, और यही जो फीचर्स है, विशेषता है, made Lawrence a remarkable twentieth century writer, Lawrence को ट्वेंटी सेंचुरी का प्रमुख राइटर बनाती है। English literature will be always indebted, English literature जो है का हमेशा इंडप्टेड यानी ऋणी रहेगा to D H Lawrence, D H Lawrence का, for his contributions to the English literature. जो उनका योगदान रहा है इंग्लिश लिटरेचर में, इंग्लिश लिटरेचर के फील्ड में, नॉवेल्स में, वर्क्स में, तो इसके लिए जो अंग्रेजी साहित्य है वो हमेशा DH Lawrence का ऋणी रहेगा, ठीक है, उनका कर्जदार रहेगा। तो यहाँ पे जो है ये खत्म होता है नोट्स। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो को कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।